Hello everyone and welcome to our YouTube channel. तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ nervous system के बारे में। nervous system मैंने पहले भी इस चीज़ का थोड़ा इंट्रोडक्शन तो दिया है। हमारी बॉडी में अलग अलग छोटे छोटे तंत्रिकाएं होती है, न्यूरॉन्स होते हैं जो जुड़ जुड़ के आपस में एक पूरी नर्व बनाते हैं, पूरी एक रग बनाते हैं, एक नाड़ी बनाते हैं। तो इस तरह की छोटी छोटी नर्व सेल्स होती है ना, उनको मिलाकर ही nervous system बनता है। तो मैंने आपको इंट्रोडक्शन में ये बताया था कि nervous system के दो पार्ट्स होते हैं, एक central nervous system होता है और दूसरा होता है peripheral nervous system. तो देखिए nervous system को दो भागों में डिवाइड कर दिया है यहाँ पे, एक तो है central nervous system, दूसरा है peripheral nervous system. Short form में लिखा हुआ है, ऐसे देखेंगे तो ज्यादा अच्छे से समझ आ जाएगा कि CNS central nervous system, PNS peripheral nervous system, NS का मतलब nervous system. तो देखिए central nervous system का मैंने लगाया हेड, तो ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड, जैसा कि मैंने इंट्रोडक्शन में बताया था आपको कि ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड जो होते हैं वो एक human, not only human body पर हर जीव के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। अब हमें ह्यूमन बॉडी की एकदम फिक्स शेप और स्ट्रक्चर है हमारी बॉडी की। कोई भी जीव है, डॉग है, कुत्ता, बिल्ली या फिर कुछ भी ऐसे जीव मान लो आप, तो ये जीव हम देखते हैं उनकी एग्जैक्ट एक शेप है, एक स्ट्रक्चर है, तो उसके अंदर स्पाइनल कॉर्ड प्रेजेंट है वहां पे। और वो कुछ सोच विचार करके, अब कोई कुत्ता है उसे रोटी का ऐसा थोड़ा सा दिखा देते तो वो भागा आता है, दौड़ कर आता है। तो वो चीज़ से अपने को मालूम चलता है कि उसका ब्रेन हमारी तरफ उस रोटी को देख के अट्रैक्ट हुआ है कि भाई मुझे खाना मिल रहा है तो मुझे जाना चाहिए, तो वहां पे उसका ब्रेन काम कर रहा है। तो देखिए एक human body, not only human body, सभी जीवों के लिए ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए ये दोनों चीज़ें आती है central nervous system के अंदर, जो कि एक हेड है जो कंट्रोल कर रहा है। बाकी ये सारी नर्व जो है peripheral nervous system में जितनी सारी नर्व्स है वो इनके अंडर काम करती है। तो एज अ ईजी अंडरस्टैंडिंग के लिए ही इनको दो भागों में डिवाइड कर दिया गया है, बाकी ये सारी नर्व्स जो है ये सारी इनके नीचे ही काम करती है। तो देखिए peripheral nervous system के अंदर आती है दो टाइप की nervous system, एक होती है ऑटोनॉमस nervous system, दूसरा है somatic nervous system. तो मैंने आपको पहले भी ये चीज बताई है कि सेंसरी नर्व्स होते हैं और मोटर नर्व्स होते हैं। अब सेंसरी और motor nerve somatic nervous system के अंदर आती है। बहुत ज्यादा ईजी सा टॉपिक है। सोमैटिक नर्व्स जो है वो चुटकियों में याद होने वाली चीज है, इसलिए मैंने स्पेशली हाईलाइट नहीं किया यहाँ पे। somatic nervous system के अंदर दो टाइप की सेल आती है, दो टाइप की नर्व्स आती है, एक होती है सेंसरी नर्व्स, दूसरी होती है मोटर नर्व्स। तो सेंसरी नर्व, आप किचन में खड़े हो, फोन चला रहे हो, समझ लो फॉर एग्जांपल मैं बता रही हूँ, फोन चला रहे हो और गलती से आपने कोई रील देखते हुए हंसते हुए आपने अपना हाथ कोई गर्म पतीले पर रख दिया, अरे बाबा जल गया जल गया, आप ऐसा उछलोगे। क्यों? क्योंकि आपको फील हुई है वो चीज़, फील हुआ है, पहले आपका हाथ लगा है और मैसेज गया है ब्रेन के पास। तो यहाँ पे मैसेज जिस नर्व के थ्रू जाएगा उस नर्व का नाम होगा सेंसरी नर्व, जिसने सेंस किया है। टच होते ही आपको वो चीज़ सेंस हुई है कि भाई गरम लगा है, गरम लगा है, और ब्रेन ने आपको रिस्पॉन्ड किया है कि भाई गरम लगा है तो हट जाओ यहाँ से, चिपके रहना जरूरी थोड़ी है। हाथ लगते ही आपने हाथ हटा लिया, तो वहां पे जो नर्व है आपने हाथ हटाया है, मतलब आपके ब्रेन ने जवाब भेजा है कि ये गर्म है, तुम्हें छुए नहीं रखना है। अगर छुए रखोगे तो वो ऑर्गन जो है वो तुम्हारे शरीर का वो जो भी पार्ट है उसे हार्म हो सकता है या फिर उसे कोई नुकसान पहुंच सकता है, तुम हटा लो वहां से, तुम हटा लो। ये चीज का जवाब आपके ब्रेन ने आपके हाथ तक भेजा है, वो किस नर्व के थ्रू? मोटर नर्व के थ्रू। मैसेज पहले गर्म लगा है, ये चीज आपके ब्रेन तक पहुंची है सेंसरी नर्व के थ्रू, और ब्रेन ने वापस जवाब भेजा है कि हाथ हट जा, वहां से हट जा, और सेकंडों में वो काम हो जाता है, वो वहां पे मोटर नर्व होती है। तो ये दो तरह की नर्व्स आएंगी, ये बहुत ही सिंपल एंड बहुत ईजी एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझ आ जानी चाहिए ये। तो ये दोनों चीज आती है सोमैटिक नर्व्स के अंदर। सोमैटिक nervous system के अंदर दो तरह की सेल होती है, सेंसरी और मोटर। सेंसरी मैसेज ब्रेन तक ले जाने के लिए, और मैसेज का जो रिप्लाई है, रिस्पॉन्ड है, जो आप समझो ब्रेन का उस ऑर्गन तक ले जाने के लिए फिर से मोटर नर्व, सेंसरी मोटर, ये चीज क्लियर हो गई। तो पीएनएस का पेरिफेरल का एक पार्ट सोमैटिक nervous system तो क्लियर हो गया। अब दूसरा है एटोनॉमस। एटोनॉमस के अंदर दो चीजें आती है, एक है सिंपैथेटिक और दूसरी है पैरासिम्पैथेटिक। सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक थोड़ी सी अलग अलग चीजें। तो देखिए sympathetic nervous system के अंदर फाइट और फ्लाइट, एज अ छोटा सा रिमाइंडर के तौर पे मैंने ये चीज लिखी है। तो देखिए sympathetic nervous system, अब आप क्लास में एंजॉय कर रहे हो भाई, बहुत मस्ती मजाक चल रही है, दोस्तों के साथ एंजॉय कर रहे हो, किसी दोस्त को धक्का मुक्की कर रहे हो, क्लास में मन चाहे वैसे कर रहे हो, और सडनली प्रिंसिपल सर आ गए। अचानक ही प्रिंसिपल सर ने आपकी सारी कही हुई बातें सुन ली, जो आजकल की जनरेशन के बच्चे आपस में करते हैं उनके लिए नॉर्मल होती है ये चीज़, बट सर ने सुन ली है सारी बात और सर ने इशारा कर दिया मेरी कैबिन में मिलो तुम, और आपकी भाई हार्ट बीट हो गई है तेज, सर ने तो सुन लिया है, अब जाके कहीं पेरेंट्स को बुलाएंगे या मेरी धुलाई होगी या क्या होगा, आपके पसीने छूटने लग जाते हैं, हार्ट बीट तो भाई कंट्रोल ही नहीं है, ऐसे फटी जा रही है, हार्ट बीट तो बाहर ही आने को हो रखी है, और बस आपका दिमाग जो है वो ऐसे से गोल गोल हो रखा है कि मेरा क्या होगा, मेरा क्या होगा। तो ये सारी चीज़ें बस उस एक लाइन के सुनने के बाद ही आपके अंदर इतने सारे चेंजेस आ गए हैं, आपके ब्रेन में कुछ फिक्स ही नहीं कि मुझे करना क्या है, मेरा क्या होगा, आपको पसीने छूटने लग रहे हैं, आपके ये रोंगटे खड़े हो गए हैं, अब मेरा क्या होगा क्या होगा चल रहा है, हार्ट बीट का कुछ आता पता ही नहीं है कि कहाँ चली गई है हार्ट बीट, इतनी तेज़ हो गई है। तो ये सारी चीज़ें आप नोटिस करोगे इस sympathetic nervous system की वजह से। वहाँ पे एकदम ऐसे चल रहा होगा कि मेरा क्या होगा क्या होगा। और दूसरा अगर मैं कंडीशन बताऊँ तो आप रास्ते पे चल रहे हो, अपने दोस्त के साथ चल रहे हो अच्छे से, आपको कुछ पता नहीं है, और नीचे एक डॉगी सो रहा है, डॉगी सो रहा है और उसकी पूंछ जो है आपके रास्ते में आई हुई, आपने देखा नहीं और गलती से उसकी पूंछ दबा दी, वो कुत्ता भौंक रहा है, आप दौड़ रहे हो, भाई कुत्ते को मैंने क्या कर दिया, क्यों ऐसे भाग रहा है, या आप दौड़े जा रहे हो दौड़े जा रहे हो, बस भाग रहे हो, आप भाग रहे हो, तो आप मतलब ऐसे हार्ट बीट भी तेज़ हो जाएगी और मतलब समझ भी नहीं आएगा कि क्या हो रहा है। तो ये कंडीशन शो करती है sympathetic nervous system को। तो फ्लाइट और फाइट, इसका यही मतलब है कि मतलब जिस चीज़ में हमने सोचा ही नहीं है उस तरह की कंडीशन हो जाए और हमारे जो रिएक्शन होते हैं उस कंडीशन, उस सिचुएशन के अंदर, वो चीज़ें शो करने के लिए sympathetic nervous system होता है। दूसरी चीज़ है parasympathetic nervous system. इसका मतलब है एनर्जी कंजर्वेशन, हमारी एनर्जी जो कंजर्व करके रखता है। हम हम जॉगिंग करके आए हैं, जॉगिंग करके आते हैं, बैठते हैं। ऐसा नहीं है कि जॉगिंग करते ही हम चकरा कर गिर जाते हैं, ऐसा नहीं होता। कोई भी एक एनर्जी स्टोर करके रखने के लिए हमारी ये पैरासिम्पैथेटिक nervous system होता है। हम एनर्जी स्टोर करके रख सकते हैं, इतनी कैपेसिटी है कि भाई वाटर है तो वाटर की कैपेसिटी खत्म होती जा रही है, कम होती जा रही है, तो हमें अपने आप प्यास लगने लग जाती है। तो वो चीज़ शो करने के लिए यहाँ पैरासिम्पैथेटिक nervous system प्रेजेंट है। ऐसा रिमाइंडर सब बच जाता है कि भाई मुझे प्यास लग गई है, पानी का लेवल जो है बॉडी में कम होता जा रहा है, तो तुम्हें पानी की पीने की ज़रूरत है। तो इस तरह की चीज़ें, इस तरह की नर्व्स हमें हर चीज़ के लिए पहले ही चेतावनी दे देती है कि ऐसे हमें पानी पीना है, हमें भूख लगी है, हमारे अंदर एनर्जी की कमी हो रही है। ये सारी चीज़ें यहाँ पैरासिम्पैथेटिक में शो हो जाती है। तो I hope आपको पैरासिम्पैथेटिक, सिंपैथेटिक, ऑटोनॉमस, सोमैटिक, ये peripheral nervous system तो एकदम क्लियर हो गया होगा। और ये सारी चीज़ें जो है ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के अंदर काम करती है। ब्रेन का मतलब कि हम सोच विचारी करें, कुछ डिसीजन लेना हो, कोई कंडीशन, कोई सिचुएशन हमारे सामने आ गई, कोई परिस्थिति है जिसमें हमें फैसला लेना है, तो उस चीज़ में हमारा ब्रेन काम करेगा। जबकि स्पाइनल कॉर्ड जो होगा वो बस एक अचानक ही रिएक्शन देने के लिए प्रेजेंट होगा, इसमें कुछ सोच विचारी नहीं करनी पड़ती, ब्रेन तक तो कोई जाने का सवाल ही नहीं उठता। कोई ऐसी चीज़ है, मतलब मैंने आपको पहले भी बताई है ये चीज़, कोई आपको आके डराता है तो आप सोचकर रिएक्ट नहीं करते कि भाई मेरा दोस्त आएगा या फिर मेरा भाई आएगा, मेरी बहन आएगी, वो मेरे को डराएंगे और मुझे वो डरने का एक्टिंग करना है, ऐसा नहीं होता। ये अगर हम सोच कर प्लान कर कर करते हैं तो वो हमारा ब्रेन करता है, जबकि स्पाइनल कॉर्ड होता है वो बस बिना जाने ही कुछ भी ऐसे ही रिएक्ट कर देता है। तो ये था अपना nervous system. And nervous system को मैंने पहले बताया था कि न्यूरॉन जो होते हैं, न्यूरॉन जुड़ जुड़ कर नर्व्स बनाती हैं। तो न्यूरॉन का भी स्ट्रक्चर हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो आज के लिए इतना ही। कैसी लगी वीडियो मुझे बताना ज़रूर। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, कोई डाउट लगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछना ज़रूर। Bye and have a great day.